प्रशन एक, परशुराम के क्रोध करने पर लक्षमन ने धनुष के टूप जाने के लिए कौन-कौन से तर्ख दी? उत्तर, परशुराम के क्रोध करने पर लक्षमन ने धनुष टूप जाने पर तर्ख देते हुए कहा कि यह धनुष पुराना वकम जोर था. यह तो राम के छूते ही तूट गया. इसमें राम का कोई दोश नहीं है. वैसे भी एक पुराने और अनुप्योगी धनुश को तोड़ने से हमें क्या लाब हो सकता है और आपकी क्या हानी हो गई है? ऐसे धनुश के तूटने पर क्रोध करना ठीक नहीं है. प्रश्न 2. परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्षमन की जो प्रतिक्रियाएं हुई उनके आधार पर. दोनों के स्वभाव की विशेश्टाएं अपने शब्दों में लिखिए. उत्तर, राम के स्वभाव की विशेश्टाएं राम स्वभाव से कोमल और विनहीं हैं. इसी ये उनके मन में अपने बड़ों के प्रती श्रद्धा और आदर है वे स्वयम को परशुराम का दास बताते हैं वे व्यर्थ की बातों में न पढ़कर लक्षमन को समझाते भी हैं और परशुराम का दिल जीत लेते हैं लक्षमन के स्वभाव की विशेशताएं लक्षमन का स्वभाव राम के विप्रीत हैं. वे उग्रप, वीर और साहसी हैं. वे अपने व्यंग्य बानों से परशुराम को छलनी कर देते हैं, जिस कारण परशुराम भलक उठते हैं. इसके साथ ही वे वाचाल, मर्यादा का उलं शेली में लिखिये. उत्तर, लक्षमन हे मुनिव, हमने बच्पन में न जाने कितनी धनुष यां, छोटे धनुष तोर डाली, तब आपने क्रोग नहीं किया. फिर इस धनुष पर आपकी इतनी ममता क्यों? परशुराम भे राजपूत्र, लगता है तेरी मृत्यू आ गई हैं. फिर राम ने इसे नए के दोखे में देखा था. ये तो छते ही तूट गया. इसमें उनका क्या दोश है? परशुराम अरे शट, लगता है तू मेरे स्वभाव को अभी नहीं जानता है. मैं तुझे बालक समझ कर छोड़ रहा हूँ. तू मुझे निरामुनी समझ रहा है. मैं बाल ब्रमचारी हूँ. मैंने कई बार इस प्रित्वी के सारे राजाओं का सनहार किया है. मैंने सहस्रबाहू की भुजाएं कार डाली है. इतना ही नहीं. मेरे फरसे की कर्थोरता के भय से गर्ब के बच्चे भी गिर जाते हैं. लक्षमन प्यंग्य से वाह मुने ज जाओंगा. मैं आपको ब्राहमन समझ कर चुप रह गया हूँ. हमारे कुल में गाए, ब्राहमन, देवता और भक्तों पर वीरता नहीं दिखाई जाती है. फिर आपके वचन ही करोडों वज्रों के समान घातक हैं. आपने शस्त तो व्यर्थ में ही धारन कर रखे हैं. प्रश्ण चार परशुराम ने अपने विशय में सभा में क्या क्या कहा. निम्द बध्यांश के आधार पर लिखिये बाल ब्रमचारी अती को ही. परशुराम ने अपने बारे में सभा में कहा. मैं बाल ब्रमचारी हूँ. सारा संसार जानता है कि मैं क्षत्रियों के कुल का शत्रो हूँ. मैंने अनेक बार अपनी भुजाओं के बल पर इस धर्ती को राजाओं अर्थाक शत्रियों से विहीं किया है. मेरे इस भयनकर फरसे ने सहस्र बाहु की हजारों भुजाओं को कार डाला. इसे देखकर गर्बधारिनी स्त्रियों के गर्ब भी गिर जाते हैं. प्राश्न पांच. लक्षमन ने वीर योद्धा की क्या-क्या विशेश्टाएं बताई? उत्तर, लक्षमन ने वीर योद्धा की विशेश्टाएं बताते हुए कहा कि वीर योद्धा रन भूमी में वीरता दिखाता है और अपने वीरता पूर्ण कारियों के माध्यम से अपना परिचे देता है. वे अपने पौरुष का हंकार नहीं रखते हैं और अपने मूर से अपनी वीरता का बखान नहीं करते हैं. लक्ष्मन और परशुराम दोनों पराक्रमी एवं शक्ती संपन्न हैं परन्तु विनम्र नहोने से अहनकारी लगते हैं. राम में विनम्रता अधिक है तो वे अधिक प्रभावशाली लगते हैं. प्रश्ण साथ अपने हंस कर मुनी पर शुराम पर व्यन्यूक्ती की की आप स्वयम को बड़ा भारी योद्धा समझने का भ्रम पाले हुए हैं. इसी लिए मुझे बार-बार फरसा दिखा कर दराने का प्रयास कर रहे हैं. आपका यह प्रयास पहार को फूग से उड़ाने जैसा लगता है अर्थात कोरी वाचालता बता रहा है. खगभाव लक्षमन अपने साहस और बीरत्व का परिचय देते हुए कहते हैं कि हम कोई कुमहरबतिया नहीं हैं जो आपकी तरजनी को देखते ही मुर्जा जाएं. हम भी कोई कम नहीं हैं. मैंने फरसे और धनुष बान को भली प्रक प्राम को हरा हरा ही दिखाई देता है अर्थात स्वयम के बारे में बड़ी भ्रांती है. वे लक्षमन को गन्ने से बनी खाण के समान समझ रहे हैं कि उसे एक ही बार में नश्ट कर डालेंगे. वे अज्यानतावश यह नहीं समझ पा रहे हैं कि लक्षमन लोहे से बना अंगर्ष मोल लेना आसान नहीं है। आपने चौपाई दोहा चंदों में रचना कर भाषा को सुगे और लोक्प्रिय बनाया है। चंदों के चरनांत में वर्णों का दीर गिया गुरू रूप में प्रयोग कर नाद सौंदर्य की वृद्धी की है। तुलसी के काव्य में अनुप्रास, अतिश्योक्ती, पुनरुक्ति प्रकाश, वक्रोक्ती, रूपक, मानवी करण, उप्मा, उत्प्रेक्षा आधी अलनकारों का प्रयोग सहच्ता के साथ हुआ है। उन्होंने वीर तथा हास्यरस के साथ ही मुहावरों, सूप्तियों और व्यंग्योक्तियों का भी सुंदर प्रयोग किया है। प्रश्न नौ, इस पूरे प्रसंद में व्यंग्य का अनूठा सौंदर्य है। उदाहरन के साथ स्पष्ट कीजिए। उत्तर, इस पूरे प्रसंद में लक्षमन के कतनों में व्यंग्य का अनूठा सौंदर्य जलगता है। परशुराम मुनी हैं, ब्राहमन हैं, इसके साथ ही वे बहुत ही अरियल और बरबोले हैं, इसलिए लक्षमन उन पर व्यंग्यबान चलाना ही उपियुक्त समझते हैं जिससे वे और अधिक रोधित हो उड़ते हैं, लक्षमन अपने व्यंग्यबानों से उनकी खोखली वीरत की धज्जियां ओड़ा देते हैं, जब परशुराम आवेश में आकर शिव धनुष तोड़ने वाले का सन्हार करने की बात करते हैं, तब लक्षमन कहते हैं कि हमने बच्पन में ऐसे कितने ही धनुष तोड़े, जब परशुराम कहते हैं कि शिव धनुष की तुलना धनु प्रकार जब परशुराम क्रोध में आकर विश्वामित्र को कहते हैं कि मैं अभी इसे मारकर गुरु के रिन से उरिन होता हूँ, तब लक्षमन व्यन्य प्रहार करते हुई कहते हैं माता पिता का तो रिन आप उतार ही चुके हैं। अब आपको गुरु रिन भारी पढ़ रहा है, लंबे समय से न चुका पाने के कारण ब्याज भी बढ़ गया होगा, किसी हिसाबी को बुला लो, मैं अभी अपनी थेली खोल कर हिसाब चुकाता हूँ, इस प्रकार यह पठितान श्व्यंग्य से भरपूर है। प्रश्ण दास, निमनलिखित पंग्तियों में प्रयुकत अलंकार पहचान कर लिखिये कब बाल कु बोली बधोर नहीं तो ही, ख कोटी कुलिस सम बचनू तुम्हारा, ग तुम तो कालू हां, जनू लावा, बार बार मोही लागी बोला, ग लखन उतर आहूती सरिस उत्तर, क, ब, और ह, की आवरिती के कारण अनुप्रास अलंकार है, ख कोटी कुलिस में, क, वर्ण की आवरिती से अनुप्रास तथा, कोटी कुलिस सम, में उत्मा अलंकार है, ग तुम तो कालू हां, जनू लावा, में संभावनात्मक वर्णन होने से उत्प्रेक्षा अलंक बार बार मोही लागी बोला में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। घर लखन उतर आहूती सरिस और जल सम बचन में उपमा अलंकार है। भरी गुबको पूपु कृसानु तथा रगुकुल भानु में रूपक अलंकार है। रचना और अभिव्यक्ति। प्रश्ण 11. सामाचिक जीवन में क्रोध की जरूरत बराबर पढ़ती है। यदि क्रोध ना हो तो मनुष्य दूसरे के द्वारा पहुंचाए जाने वाले बहुत से कष्टों की चिर्निवृती का उपाय ही न कर सके। आचार्य रामचंद शुकी जी का यह कथन इस बात की प पहावल यह हुए नहीं होता वह कभी कभी सकारात्मक भी होता है क्योंकि वह अन्याय का प्रतिकार करता है और साहस्त तथा वीरता का प्रदर्शन कर उत्साह का संचार भी करता है। उद्दाहरन के लिए यदि कोई दुष्ट अभिमानी व्यक्ति आपके घर आकर आपसे अप्षब कहता रहे और आप सिर नीचा करके सुनते रहे तो वह शान्त कैसे होगा वह तो अपनी दुष्टता का प्रदर्शन ही करता रहेगा। उस पर क्रोध करने पर ही वह समय शान्त होगा। इसी प्रकार पर शुराम बढ़ चड़कर बक्चक करते हुए लक्षमन को म वियंगात्म को रूध करना आवश्यक था, क्योंकि ऐसे समय में को रूध रक्षक की भूमिका निभाता है। क्रोध के विपक्ष में मत रूध एक अबगुन है, मनुष्यका शत्रू है, क्योंकि वो उसे घमनडी और बरबोला बनाता है। क्रोध बिनाश का कार्य करता है वो निर्मान नहीं कर सकता। उद्दाहरन के लिए लक्षमन ने अपनी व्यंगयोक्तियों से परशुराम के क्रोध की आग को इतना भरका दिया था कि राम यदी संकेट से लक्षमन को नहीं रोपते तो कुछ भी हो सकता था। अतह क्रोध से बचना चाहिए। परिस्थिती में रखकर लिखे कि आपका व्यवहार कैसा होता। उत्तर, ओपर युग परिस्थिती में हमारा व्यवहार संतुलित होता। हम लक्षमन की तरह पर शुराम के बरबोलेपन का विरोध तो करते, लेकिन उनका अपमान नहीं करते। हम भी साहस के साथ जोड- परिस्थिती को समझ नहीं पाते। प्रुजनों का आदर करता है। वह दूसरों का सहयोग करने के लिए हमेशा तत्पर रहता है। वह जग्यासु प्रवृती का है। वह प्रती एक नई बात की तह में जाकर उसे समझना चाहता है। मेरा मित्र क्रोधी एवं घमंडी नहीं है, पर आत्म सम्मानी है। प्रश्न 14, दूसरों की क्षमताओं को कम नहीं समझना चाहिए इस शीरशक को ध्यान में रखते हुए एक कहानी लिखिए। उत्तर, हमें दूसरों की क्षमताओं को कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि जो ऐसा समझता है, वो अपने आप में घमंडी बन जाता है। इस संदर्व में हम कच्छुआ खरगोश की कहानी लिख सकते हैं। की बात है कि एक तालाब में एक कच्छा रहता था। उस तालाब के पास ही एक बिल में खरगोश भी रहता था। तालाब में पानी पीने जाने के कारण खरगोश और कच्छुए में मित्रता हो गई। तोचा कि अभी तो कच्छुआ को यहां तक आने में बहुत समय लगेगा। इसलिए वह पेड के नीचे विश्राम करने लगा। खरगोश को नींद आ गई। कच्छुआ दीरे दीरे चलते हुए निर्धारत स्थान पर पहुंच गया, वह कही पर रुका नहीं चलता ही रहा। जब खरगोश की नींद खुली और उसने फिर से दौर लगाई तो उसने देखा कि कच्छुआ तो पहले ही वहां पहुंच इस प्रकार कच्छुआ दौर में जीत गया, खरगोश को पच्छतावा हुआ क्योंकि उसने कच्छुए की क्षमता को कम करके आँका था। इसलिए शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों की क्षमताओं को कम नहीं समझना चाहिए। प्रश्नपंद्र, उन घटनाओं को याद करके लिखिए जब आपने अन्याय का प्रतिकार किया हो। अंततह उसका जुर्माना माफ कर दिया गया। एक बार जब मैं बस में यात्रा कर रहा था तब एक यात्री बस में चड़ा और मेरे पास वाली खाली सीड पर आकर बैठ गया। पैसे मांगने पर उस यात्री ने बस कंड़क्टर को पैसे दे दिये लेकिन बस कंड़क्टर ने उसे बदले में टिकट नहीं दी। बस चलने के बाद जब उसने टिकट मांगी तब उसने कहा कि टिकट का क्या करोगे। मैं भी आपके साथ ही चल रहा हूँ। दुबारा तुमसे कोई किराया नहीं मांगूंगा। यह देखकर मैंने उस अन्याय का प्रतिकार किया। अंतता कंड़क्टर ने उस यात्री को टिकट दे दी।